हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। तो स्वागत है एक और नए वीडियो में। तो दोस्तों, जैसा कि हम लोग जानते हैं, भारत संतों की भूमि रही है। उनमें से ही एक द्वापर युग में एक संत हुए जिनका नाम स्वपच था। तो दोस्तों, इस वीडियो के माध्यम से जानेंगे स्वपच संत के बारे में पूरी जानकारी और उन्होंने कैसे महाबली भीम और द्रौपदी के अहंकार को चकनाचूर किया। तो आइए जानते हैं वीडियो के माध्यम से उनकी पूरी घटना। तो आइए जानते हैं गुरुजी से।
जैसा कि आपने सवाल पूछा कि किस प्रकार महाबली भीम और द्रौपदी का चकनाचूर एक महान संत स्वपक्ष ने किया तो उसके बारे में आपको बताने जा रहा हूँ कि महाभारत का युद्ध समाप्ति के बाद महाराज युधिष्ठिर के मन में ऐसा विचार आया कि युद्ध भूमि में बहुत से लोगों की हत्या हुई, जिसमें कि बहुत से बेकसूर लोग मारे गए और उसका जो है सो पाप मेरे ऊपर लग गया।
जी।
तो इस पाप से मुक्ति के लिए उन्होंने भगवान श्री कृष्ण से कहा कि मैं एक यज्ञ का आयोजन करना चाहता हूँ और उस यज्ञ में हमारे जो क्षेत्र के महान संत हैं, महात्मा हैं, पंडित पुरोहित हैं, जो भी हैं, सारे प्रजा को जो भी बचे हुए हैं उनको मैं निमंत्रण करूँगा और यज्ञ करूँगा। तो इस विचार को लेकर के उन्होंने श्री कृष्ण से कहा तो कृष्ण कहा कि बहुत अच्छी बात है, आप करें। तो श्री कृष्ण ने कहा कि आपका यज्ञ सफल होगा, इसके लिए आप अपने महल के ऊपर एक घंटा ला टांग देना और अगर यज्ञ सफल हो जाएगा तो उस घंटे से आपको तीन बार आवाज़ निकलेगा और वह आवाज़ घंटा अपने आप बजेगी, उसको बजाने की आवश्यकता नहीं है।
जी।
तो महाराज युधिष्ठिर ने कहा कि बहुत अच्छी बात है, हम सारी व्यवस्था करेंगे।
हम्म,
और कृष्ण के मार्गदर्शन में उन्होंने सारी व्यवस्था करी और करने के बाद क्या हुआ कि यज्ञ शुरू हुआ।
हम्म,
शुरू होने के बाद जो भी क्षेत्र के महान संत, महात्मा, साधु संत जो भी थे सभी आए और यज्ञ में अपना सहयोग किया। और सहयोग करने के बाद एक बहुत बड़े भोज का आयोजन भी हुआ जिसमें कि सभी लोग आए, खाए, हम्म, लेकिन घंटा नहीं बजा।
जी। जी। जी।
तो महाराज युधिष्ठिर ने पूछा कि यज्ञ में क्या कमी रह गई, सभी लोग तो आए, खाए और सभी ने आशीर्वाद भी दिया, लेकिन घंटा नहीं बजा, क्या कारण है?
हम्म, हम्म,
तो महायोगेश्वर श्री कृष्ण ने कहा कि हो सकता है कोई संत आप छूट गया हो, इसके कारण जो है सो आपका घंटा नहीं बजा, यज्ञ पूर्णाहुति नहीं हुई।
हम्म, हम्म,
तो फिर उन्होंने सब संतों का नाम ये बताया कि इन इन संतों को आपने आमंत्रित किया था क्या?
हम्म,
तो उसमें से एक नाम श्री कृष्ण ने स्वपच का लिया।
जी।
तो स्वपच का नाम लेने के बाद महाराज युधिष्ठिर ने कहा कि नहीं, मैंने तो उनसे आग्रह नहीं की और उनको आमंत्रित नहीं किया यश यज्ञ में आने के लिए। तो श्री कृष्ण ने पूछा आखिर क्या बात थी, क्यों नहीं किया उनको? तो उन्होंने कुछ जाति भेद की बात करके, चूँकि वो शूद्र परिवार से थे, है ना, इसके कारण महाराज युधिष्ठिर ने उनको आमंत्रित नहीं किया था।
जी। हम्म,
तो श्री कृष्ण ने कहा कि ऐसा करें, आप उनको आमंत्रित करें और उनको बुलाएँ आग्रह से। तो कहा कि ठीक है, जैसा आपका आदेश हो हम करेंगे। तो उसमें से युधिष्ठिर महाराज ने कहा कि अब तो यज्ञ का पूर्णाहुति भी हो गई है और उनको आमंत्रण भी नहीं मिला है, अब यज्ञ समाप्ति की ओर जा रहा है, तो अगर उस समय मैं जाऊं तो हो सकता है वो मना कर दे, नहीं भी आए। तो उसमें अर्जुन ने कहा कि बात तो आपकी सही है। फिर उसी बीच में जो दस हज़ार बल को रखने वाले महाबली भीम थे, उन्होंने कहा कि अगर वो नहीं आएंगे तो मैं उनको उठा के ले आऊँगा, है ना, तो उठा के ले आऊँगा।
भीम जी। हम्म हम्म हम्म, जी।
तो वो कहे कि ठीक है भीम, तुम जाओ। वो जो है सो भीम गए सोपत जी के पास और उन्होंने कहा कि ऐसा है, आपको यज्ञ में आमंत्रित नहीं किया गया, ये हम लोगों से बहुत बड़ी भूल हो गई, गलती हो गई, लेकिन <clears throat> बड़े भैया ने कहा है कि आपको आना है, सो आप चलें यज्ञ, हमारे यज्ञ में चल कर के यज्ञ को पूर्ण करें।
जी। हम्म।
तो कहा कि ठीक है, मैं एक स्नान करके आता हूँ, तब तक आप बैठें और फिर हम दोनों आदमी चलेंगे साथ में।
हम्म।
तो वो गए, नदी किनारे स्नान करके आए। स्नान करने के बाद कपड़ा वपड़ा बदल के, और उनकी एक सुमरनी थी, सुमरनी मतलब माला, माला था जो एक उनके झोपड़ी में टंगा हुआ एक खूंटी से था।
हाँ,
तो उन्होंने भीम से कहा कि ऐसा करो, वो जो मेरा माला टंगा हुआ है, माला की तरफ इशारा करते हुए कहा कि वो माला टंगा हुआ है ना, उसको आप उठा करके ले आओ। तो भीम गए, उनके मन में तो भेदभाव था ही, जाति पाति का भेदभाव भरा हुआ था। वो सोचे कि शूद्र के माला को किस तरह से मैं हाथ लगाऊं। तो उन्होंने अपनी एक <clears throat> कानी उंगली से माला को उठाने की चेष्टा करी तो माला हिला नहीं।
जी। जी। जी।
फिर उन्होंने दो उंगली से उठाने की चेष्टा करी, दोनों उंगली से नहीं उठा। इस तरह से उन्होंने पूरे हाथ, एक हाथ की पूरी ताकत लगा दी उठाने के लिए, माला नहीं उठा।
जी।
फिर उन्होंने दोनों हाथ लगाया, दोनों हाथ से भी माला वो उतार नहीं पाए।
जी।
जब वो माला नहीं उतर पाए तो सोपच महाराज बोले, क्या हुआ भीम जी, सो आप माला नहीं उतार रहे हैं, क्या दिक्कत हुआ, लाते क्यों नहीं? तो महाराज माला तो उतर ही नहीं रहा है, पता नहीं माला को किसने पकड़ रखा है, इतनी भारी माला है, आप कैसे गले में डालते हैं, ये माला तो हमसे उठता नहीं, हिलता डुलता भी नहीं है।
हम्म। जी। जी।
तो कहा क्या बात कर रहे हैं जी, छोड़ दीजिए मैं ले आता हूँ। उन्होंने गया, बहुत आसानी से उस माला को उठा करके अपने गर्दन में डाल करके वहाँ से चल पड़े।
हम्म।
चल पड़े तब <clears throat> जब वो आए अपने घर, घर आने के बाद उनको बहुत अच्छी तरह से स्वागत किया गया। स्वागत करने के बाद उनको भोजन के लिए बैठाया गया, आसन दिया गया बैठने के लिए, अच्छे से बैठे। और महारानी द्रौपदी छप्पन प्रकार के भोग का व्यवस्था कर रखी थी और कई थालों में उन्होंने उसने क्या किया, उसको सजा करके महाराज सोपच के आगे रखा गया।
जी। जी।
महाराज सोपच उसने भिन्न भिन्न तरह के व्यंजनों को देख करके उन्होंने सोचा कि किस तरह से एक एक करके सब में से उठाते रहेंगे तो सबका स्वाद लेते रहेंगे।
हम्म।
सो इससे अच्छा है कि सबको एक साथ उन्होंने मिला दिया।
जी।
मिला दिया। मिलाने के बाद उन्होंने जैसे कौर उठाया और अपने मुंह में डाला तो जो महाराज युधिष्ठिर के महल में टंगे हुए घंटे थे, बज गए।
हम्म। बच गया।
हाँ घंटा बज गया।
जी जी।
जब घंटा बज गया <clears throat> तो द्रौपदी, पाँचों भाई पांडव, महाराज श्री कृष्ण सब खड़े थे। तो द्रौपदी के मन में ही एक विचार उठा कि आखिर है तो ये शूद्र ही ना, ये भोजन का स्वाद कैसे ले सकता है?
जी।
इनको भोजन स्वाद लेने का कुछ पता ही नहीं कैसे खाया जाता है।
हम्म।
तो इन्होंने जो है सो सबको एक साथ मिला दिया। मैंने कितनी मेहनत से खाना अलग अलग प्रकार की बनाई थी, हम सोचे कि सबका स्वाद लेंगे, लेकिन उन्होंने तो सबको एक साथ मिला दिया, उसमें इनको स्वाद क्या मिलेगा। तो यह विचार जैसे ही मन में आया <clears throat> और स्वपच महाराज दूसरा कौर उठा रहे थे कि आधे पे आकर के वो हाथों को रोक दिया।
हम्म।
श्री कृष्ण ने पूछा, महाराज आपने खाया क्यों नहीं, हाथ क्यों रोक दिया?
हम्म। हम्म।
स्वपच महाराज बोले कि पहले जो भोजन था, पहला जो कौर मैंने लिया वो तो एक संत का भोजन था, लेकिन अब जो मैं कौर खा रहा हूँ एक शूद्र का भोजन है, शूद्र खा रहा है।
हम्म। हम्म।
तो कहा कि आप ऐसी बात क्यों कर रही है? तो आप, उन्होंने कहा कि आप द्रौपदी से पूछें।
जी जी।
तो श्री कृष्ण ने पूछा कि क्या बात है, क्या तुमने बोली? कहा कि मैंने तो कुछ बोला नहीं।
हम्म।
तो बोला नहीं। फिर ये महाराज कह रहे था हमारे मन में एक विचार आया ज़रूर कि आखिर ये शूद्र ही तो हैं, ये भोजन का स्वाद क्या जाने, है ना।
हम्म। हम्म।
तो मैंने इतनी मेहनत से इनके लिए अलग अलग प्रकार के भिन्न भिन्न प्रकार के व्यंजन बनाई, हम सोचे कि अच्छे स्वाद लेके खाएंगे, लेकिन उन्होंने सबको एक साथ मिला दिया।
जी।
तो यह मन में मेरा विचार आया था, ज़रूर आया था।
जी।
तो ये संत जो होते हैं हमारे मन के विचारों को भी जान जाते हैं, मन के विचारों को भी पढ़ लेते हैं और <clears throat> पढ़ करके ये अपना जीवन में उनको सुधारने की कोशिश करते हैं कि ऐसे विचार हमारे मन में नहीं आए। तो उसके बाद फिर दोबारा वो जो है सो घंटा बजा नहीं, एक ही बार घंटा बज के रह गया।
जी।
जैसे उनके मन में विचार आ गया कि शूद्र का भोजन, शूद्र भोजन कर रहे हैं, तो उसके बाद दोबारा घंटा नहीं बजा। और उन्होंने माला के माध्यम से भीम के भी अभिमान को तोड़ा, जो कि बहुत ही बलशाली था और अपने बल के दम पे सोचा था कि मैं जा कर के उनको उठा करके ले आऊँगा, तो इनके बल को भी उन्होंने तोड़ दिया था।
जी। जी।
ये है बहुत ही संत के हाँ हाँ।
जी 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 हाँ। यज्ञ सफल हो गया।
तो लेकिन फिर भी श्री कृष्ण ने कहा कि देखो जी, तुमने बहुत बड़ी गलती करी और तुम लोगों के मन में ऐसे विचार नहीं आना चाहिए, क्योंकि तुम संतों के बारे में जानते नहीं हो, संतों के बारे में तुम जानते नहीं हो।
हम्म। जी।
<clears throat> संत की शक्ति जो होती है ना, हमसे बड़ी शक्ति होती है। इसीलिए कहा गया है, संतों के बारे में कहा गया है कि <clears throat> तीन लोक नौ खंड में गुरु से बड़ा न कोई, करता करे न कर सके गुरु करे से होई।
जी।
यहाँ गुरु से माध्यम ये है, गुरु शब्द का मतलब ये है कि जो हमें अंधकार से प्रकाश की ओर ले जाता है, अज्ञानता से ज्ञान की तरफ ले जाता है।
जी जी। जी।
तो गुरु कहने का मतलब हम लोग समझते हैं और समझाया भी गया है संतों के द्वारा कि संत ही होते हैं जो महान होते हैं, है ना।
जी।
इसीलिए जो काम को करता यानी परमात्मा जिस सृष्टि को बनाया है, जिस काम को एक परमात्मा नहीं कर सकता, उस काम को संत करते हैं। तो संतों की महिमा बहुत बड़ी है। ठीक।
तो दोस्तों, जैसा कि आपने जाना कि किस तरह से स्वपक्ष जो थे महाबली भीम और द्रौपदी का अहंकार को चकनाचूर किया। दोस्तों, संतों के बारे में कहा जाता है कि जाति न पूछो साधु की, पूछ लीजिए ज्ञान, मोल करो तलवार की, पड़ी रहने दो म्यान। तो दोस्तों, ये जो ज्ञान और महानता होती है, ये किसी जाति की मोहताज नहीं होती है। तो वीडियो आपको कैसा लगा दोस्तों? अगर वीडियो आपको पसंद आया तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें।